हम सब ने black magic के बारे में तो सुना ही है और हम सबके अराउंड कोई ना कोई ऐसा ज़रूर होगा, हमारे फ्रेंड्स में हो सकता है या फिर हमारी फैमिली में हो सकता है, जिसकी हमने ऐसी कोई ना कोई स्टोरी ज़रूर सुनी होगी कि उनके किसी जान पहचान में या फिर उन्होंने खुद black magic को फेस कर रखा है। बाय that I mean कि हो सकता है कि तुम्हारे पास कोई ऐसी स्टोरी हो, तुम्हारे ऐसे किसी फ्रेंड की या रिलेटिव की, जिन्होंने ऐसा कुछ बोला हो तुम्हें कि हमारे साथ ऐसा हो चुका है पास्ट में कि हम पे किसी ने black magic करवाया है, हम पे काला जादू करा गया है पास्ट में, या फिर हमारे किसी जान पहचान में किसी इंसान पे black magic हो चुका है और उस black magic के वजह से उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आई हैं, बहुत लोग बीमार पड़ गए हैं, उनका डाउनफॉल आया। ऐसी कोई ना कोई स्टोरी तुमने ज़रूर सुनी होगी। मेरे अराउंड ऐसी बहुत सारी स्टोरीज़ हैं और मैंने इंटरनेट पे भी काफ़ी ऐसी स्टोरीज़ पढ़ी कि जेलेसी के वजह से कुछ लोगों ने black magic करवाया दूसरे लोगों पे जिनसे वो जेलस थे। It's very surprising to me कि लोग जेलेसी में क्या क्या कर सकते हैं। लेकिन उसके बाद जब थोड़ा और मैंने सर्च करा तो मेरे को कुछ ऐसे पॉइंट्स मिले कि अगर एक इंसान है जो विक्टिम है black magic का, उसके अंदर ये सारे ट्रेट्स होंगे। और जब वो मैंने ट्रेट्स पढ़े मैं एक्चुअली डर गया था क्योंकि इनके अंदर से कुछ ट्रेट्स मेरे में भी हैं। तो I really don't know कि मेरे पे भी black magic किसी ने कराया। It's very crazy to think, but it's very possible कि इनमें से काफ़ी सारे ट्रेट्स तुम्हारे में भी हों। Are you a victim of black magic? Simple way में अगर मैं बोलूँ, मैं ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करूँगा इस टॉपिक को। सिंपल वे में अगर मैं बोलूँ black magic क्या है, black magic is magic related to evil spirits. Simplest way में अगर मैं तुम्हें बताऊँ तो अगर तुम्हें किसी इंसान को हार्म करना है या फिर तुम चाहते हो कि उस इंसान का या फिर उस फैमिली का, एक स्पेसिफिक फैमिली का या फिर एक ग्रुप का डाउनफॉल आए, कि वो और सक्सेस ना अचीव करे लाइफ में, कि वो बीमार पड़ जाए, उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए because of jealousy और एनी अदर रीज़न, या फिर तुम्हें किसी पर रिवेंज लेना है, तो तुम उन पर black magic करवा सकते हो। black magic करने के लिए भी स्पेसिफिक लोग चाहिए होते हैं जिनको black magic की नॉलेज होती है। लेकिन black magic की एक और बहुत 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 फैसिनेटिंग बात है कि अगर मैं किसी पर black magic करना चाहता हूँ खुद, और अगर मैं करता हूँ, उसका पूरा एक रिचुअल होता है, there is a way to do that, और अगर मैं वो कर रहा हूँ और मेरे से कुछ गड़बड़ होती है तो वो जो रिचुअल है जो मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ दूसरे इंसान पे, वो बैकफायर कर सकता है। And by backfire I mean वो मेरे को अटैक कर सकता है, वो चीज़ मेरे साथ हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं black magic कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि दूसरा इंसान बीमार पड़ जाए, ये तो बहुत छोटा एग्जाम्पल है, और मैं रिचुअल में कुछ गड़बड़ कर देता हूँ तो वो बैक फायर करने की वजह से मैं खुद बीमार पड़ जाऊँगा और मेरे को शायद ही कोई ठीक कर पाए। तो मेरे पास 6 ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको अभी सुनना तुम ध्यान से, और मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना कि इनमें से तुम्हें कितने लगते हैं कि तुम्हारे साथ है, क्योंकि इनमें से कुछ ट्रेट्स मेरे में तो है। Number 1 is randomly listening to voices of loud laughing और क्राइंग। कभी तुम्हें ऐसा लगा है कि तुम बैठे हुए हो कहीं पे अपना काम करो चुपचाप और तुम्हें बहुत ज़ोर से हंसने की आवाज़ आती है या फिर बहुत ज़ोर से रोने की आवाज़ आती है और तुम कंफ्यूज हो जाते हो कि ये आवाज़ आई कहाँ से, उसकी कहीं घर में से तो नहीं आ रही या फिर बाहर से तो नहीं आ रही। And then you check and then तुम्हें पता चलता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ना बाहर कोई आवाज़ निकाल रहा है ना कोई घर में निकाल रहा है, तुम्हें रैंडमली आवाज़ सुनाई दी। कभी कभी ऐसा लगता है कि ये आवाज़ सिर्फ तुम्हारे ब्रेन में थी। ये मेरे साथ कई बार हो चुका है और अगर ये तुम्हारे साथ कई बार हो चुका है तो it's very possible कि तुम पे किसी ना किसी ने कुछ ना कुछ black magic कर रखा हो। It's very possible. तुम देख ही सकते हो कि इस वीडियो को बनाने में काफ़ी रिसर्च लगा है और स्क्रिप्ट करने में भी काफ़ी टाइम लगा था। मेरे सामने अभी स्क्रिप्ट खुली हुई है स्क्रीन पे और मैं उसे देख के बता सकता हूँ कि स्क्रिप्ट को लिखने में कितनी मेहनत लग सकती है। लेकिन मेरा ये काम बहुत ज़्यादा आसान हो गया था because I am using PDFelement by Wondershare. Research के टाइम पे मेरे पास काफ़ी सारा मटेरियल होता है, काफ़ी सारे टेक्स्ट होते हैं, आर्टिकल्स होते हैं, पिक्चर्स होती है, वीडियोस होती है, जिनको साथ में कंबाइन करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है मेरे को PDFelement. PDFelement is an easy PDF solution for all needs. Fast, affordable, easy way to edit, convert, sign PDFs and many more. And it is available on desktop, mobile and web. तुम किसी भी डिपार्टमेंट में काम कर रहे होगे, चाहे वो मार्केटिंग हो गया या लीगल हो गया, सेल्स हो गया या ह्यूमन रिसोर्स हो गया, तुम्हें ये सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। ये तुम्हारी लाइफ को इतना ज़्यादा इजी बना देगा, तुम किसी भी फॉर्मेट के डॉक्यूमेंट को किसी भी और टाइप के फॉर्मेट में इजीली कन्वर्ट कर सकते हो, जैसे वर्ड टू पीडीएफ या फिर PDF to Excel, PDF file to Excel file या फिर Word file to an Excel file, basically everything. तुम किसी भी टाइप के रिसर्च पेपर्स को पढ़ सकते हो, नोट्स बना सकते हो या फिर मेरे तरह तुम स्क्रिप्ट लिख सकते हो। तुम अपना प्रोफेशनल तो सही लेकिन पर्सनल काम भी इस पे कर सकते हो। बाकी सारी डिटेल्स और लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में, make sure you check them out. Number 2 is having bad luck in everything. तुमने कुछ लोग देखे होंगे, तुम्हारे फ्रेंड्स हो सकते हैं या फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, जो हमेशा कंप्लेन करते रहते हैं, जो हमेशा कंप्लेन करते रहेंगे कि यार हमारी तो किस्मत ही ख़राब है, हमारी तो किस्मत में ही नहीं है, हम कुछ भी काम करते हैं वो नहीं बनता, यार मैंने ये नई चीज़ ट्राई करी, मेरी तो किस्मत ही ख़राब है, मेरे से ये हुआ ही नहीं, मैंने बहुत पढ़ाई करी थी, मेरी किस्मत ही ख़राब है कि मेरे कम नंबर आए। अगर तुम ऐसे लोगों के अराउंड हो तो it's very possible कि वो भी एक विक्टिम हो, क्योंकि ये एक बहुत मेजर रीज़न देखा गया है विक्टिम्स में कि उनका लक बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। क्योंकि यूजली black magic तब करा जाता है जब कोई जेलस हो, कोई इंसान दूसरे इंसान से जेलस हो, वो तभी black magic करवाता है। जब वो एनवी करते हैं उनकी सक्सेस को, उनके लक को, तब करा जाता है black magic. और अगर तुम ऐसे किसी इंसान को देखते हो जो पहले बहुत अच्छा कर रहा था और उसके बाद उसका एकदम से डाउनफॉल आया, and after that he is always like और she is always like कि मेरा लक ही ख़राब है, कि हमारी किस्मत ही इतनी ख़राब है कि ये हम कर ही नहीं सकते कुछ भी, तो it's very possible कि वो भी एक विक्टिम हो। Number 3 is having problems with remembering stuff. ये मेरी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि मेरे को चीज़ें याद नहीं रहती, बीइंग डेट्स या फिर लोगों के नाम हो गए या फिर इंपॉर्टेंट स्टफ हो गया। That is the reason कि मैं चीज़ें लिख लेता हूँ, मेरे पास लिखे हुए सामने रहता है, because मैं खुद से याद नहीं रख पाता। ये बहुत बड़ी मेजर प्रॉब्लम है मेरी, और अगर तुम में से भी ये किसी की प्रॉब्लम है तो हम दोनों सेम बोट में हैं, एंड it's very possible कि हम दोनों का कोई कुछ बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि मेरे को चीज़ें सीरियसली याद नहीं रहती। I am trying to fix this, ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें दिमाग में रख सकूँ और याद रख सकूँ, बट मेरी मेमोरी बहुत ख़राब हो गई है with time. I don't know if it's my lifestyle और what is going on, I have no idea. But ये भी एक काफ़ी बड़ा ट्रेट रहता है विक्टिम्स का जिनके ऊपर black magic करा गया होता है, क्योंकि जो लोग बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं, जिनको लोग एनवी करते हैं बहुत ज़्यादा, उनकी कहीं ना कहीं सक्सेस का रीज़न यही होता है कि वो बहुत सारी चीज़ें एक साथ मेंटेन कर रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ों से एक साथ डील कर रहे होते हैं, जिसके लिए यूज़ होती है मेमोरी। तो काफ़ी सारे विक्टिम्स में ये देखा गया है कि उनको मेमोरी के साथ बहुत प्रॉब्लम्स आती है, उनको चीज़ें याद नहीं रहती। तो ये भी एक ट्रेट है अगर तुम black magic के विक्टिम हो तो। Number 4 is the feeling of being watched all the time. Simple way में बताऊं तो तुम्हें हमेशा ऐसा लगता रहेगा कि कोई ना कोई तुम्हें देख रहा है, ऑलवेज, हर टाइम तुम कहीं भी जाओ, कुछ भी कर रहे हो, कि किसी ना किसी इंसान की या स्पिरिट की, कि कोई ना कोई तुम्हें हर वक्त देख रहा है, तुम्हारी हर एक एक्टिविटी को मॉनिटर कर रहा है, तुम्हारे हर एक एक्शन को देख रहा है। अगर तुम्हें ऐसी फीलिंग आई है तो it's possible कि तुम एक विक्टिम हो। कई बार हमें रैंडमली ऐसा लगता है कि हम कोई भी काम कर रहे हो तो हम एकदम से पीछे पलट के देखते हैं क्योंकि हमें लगता है कि कोई पीछे है, बट कई बार ऐसा होता है कि कोई नहीं होता। हम अगर घर में अकेले भी हैं तो कई बार हमें ऐसा लग सकता है कि कोई हमें देख रहा है। वो जो एकदम से चौंकना होता है, it's very possible कि तुम्हारे आसपास कोई स्पिरिट हो जो तुम्हें देख रही हो। मेरे को याद नहीं मैंने कहाँ पढ़ा था, लेकिन हमारे सेंसेस के अंदर एक कहीं ना कहीं एक छोटी सी पावर होती है टू डिटेक्ट कि कोई हमें देख रहा है या कोई हमारे आसपास है या नहीं। तो जब भी तुम्हें कभी ऐसा लगे कि तुम्हारे आसपास कोई है और कोई तुम्हें देख रहा है, तो it's very possible कि वो कोई ईविल स्पिरिट हो या फिर कोई ऐसी स्पिरिट हो जिसने तुम्हें पोजेस कर रखा है black magic के through. Number 5 is a little creepier.
और वो ये है कि तुम्हें कई बार ऐसा फील होगा कि someone is sleeping next to you. ये मेरे साथ हो चुका है 2-3 बार, लेकिन मैंने इस चीज़ को इतना सीरियसली नहीं लिया कि अगर मैं सो रहा हूँ और मेरी एकदम से आंख खुली है तो समटाइम्स I feel कि मतलब कोई है आसपास, then I notice अच्छा मैं तो अकेले हूँ, तो मैंने इतना सीरियसली नहीं लिया। But after reading this, after doing research on black magic, उसके बाद जब भी कभी मेरे साथ ऐसे हुआ है तो मेरी तो एकदम से नींद ही खुल जाती है कि ये मेरे को क्यों फील हुआ अभी, I don't know. Like मेरे को पर्सनली ड्रीम्स नहीं आते हैं, ठीक है, मेरे को ड्रीम्स नहीं आते हैं। And when you wake up you feel like someone is there, and जब तुम सर हिलाते हो, देखते हो आसपास, there is no one. तो why do we feel that? अगर कोई है ही नहीं आसपास तो हमें ऐसा क्यों फील होता है कि कोई है हमारे साथ, someone is sleeping with us, like why would you feel that? तो जो विक्टिम्स रहते हैं black magic के, उनको ये काफ़ी बार फील होता है। काफ़ी बार उनको ये फील होता है कि वो बस लेटे हुए हैं और उनके ऊपर कोई खड़ा हो रखा है, उनकी चेस्ट के ऊपर कोई खड़ा हो रखा है या फिर उनकी चेस्ट पे बैठा हुआ है। black magic के विक्टिम्स जो होते हैं वो काफ़ी बार स्लीप पैरालिसिस भी फेस करते हैं। स्लीप पैरालिसिस I think तुम सबको पता ही होगा, तो मेरे को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए काफ़ी सारे विक्टिम्स जो रहते हैं black magic के, उनको ऐसा फील होता है कि उनके आसपास कोई सो रहा है या फिर उनके साथ बेड शेयर कर रही है कोई स्पिरिट। और तुम्हें कभी ऐसा लगा है जैसे मेरे को लगता है कई बार, तो it's very possible कि तुम एक विक्टिम हो। And number 6 is that you randomly hear voices calling out your name. कभी तुम्हारे साथ ऐसा हुआ है कि तुम घर में अकेले हो, कि घर में और कोई नहीं है, एंड तुम्हें रैंडमली फील होता है कि तुम्हें कोई बुला रहा है, कि तुम्हारा नाम बुलाया किसी ने? कभी तुमने एक आवाज़ पे वापस रिस्पॉन्ड करा है? क्योंकि ये मैंने करा है। अगर मैं घर में अकेला हूँ और मेरे को एकदम से आवाज़ आती है रोहन, I have responded back कि हाँ, एंड then I realised कि घर में कोई नहीं है, कि सीरियसली घर में कोई नहीं है। क्या तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है? क्योंकि मेरे साथ हुआ है। एंड ये लास्ट पॉइंट है, and the main motive of me making this video is because मैंने जब ये आर्टिकल पढ़ा तो मैं एक्चुअली थोड़ा सा डर गया था, मैं वरिड फील कर रहा था। तो I just wanted to share this with you कि क्या मैं ही अकेला हूं जिसको ऐसा फील हो रहा है या फिर तुम में से भी कोई है? क्योंकि अगर मैं ही अकेला हूं then I need to get something tested, I need to get myself tested, मेरे को चेक कराना पड़ेगा। बट अगर तुम्हें भी इनमें से कोई भी चीज़ फील होती है तो please let me know comments में। सो गाइज ये 6 पॉइंट्स थे। अगर इनमें से कोई भी तुम्हें फील होते हैं, लाइटली मत लो इस चीज़ को, थोड़ा अच्छे से नोटिस करो। और अगर तुम्हारे साथ ये बार बार होता है तो guys you know what to do. So guys, I hope you liked this video. This video was a check on you guys from my side कि ये सारी जो चीज़ें खाली मेरे साथ ही हो रही हैं या फिर तुम्हारे साथ भी होती हैं। Thank you so much for watching this video. Guys, make sure कि तुम इस वीडियो को शेयर करो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ to have a check on them also कि उनके साथ तो कहीं ऐसा नहीं हो रहा है। Guys, thank you so much for watching this video और अब मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में। Bye bye.